स्वामिनारायन साक्षात अक्षर पुरशोत्तम सरवेभ्यो परमाम शांतिम आनन्दम सुखमरपयेत। स्री स्वामिनारायन भगवाननी जै स्री अक्षर पुरशोत्तम महराजनी जै श्री गुणातितानन्द स्वामि महराजनी जै श्री प्रमुख स्वामी महराज नी जै, श्री महंत स्वामी महराज नी जै, श्री प्रमुख स्वामी महराज शताब्दी महत्सव नी जै प्रगड गुरुहरी परमपुज्य महंत सामी महराज नी आगना थी अने आश्रीरबाद थी नित्य प्रात्व सभानों लाव आपड़े बताए लई रया छिये आजे आपड़ा माटे जैन्युआरी नी अच्याविश मी तारीक अने पोष्य सुधी पुनम एटले अक्षर ब्रह्म गुणाति तानंद सामी दिक्षा दिन अने चवुद्मो दिवस बालब्रभु गनिश्याम महराज सत्संगी जिवन अंतरगत स्रिहरी गीता नी विशे बक्ती माताने पुछायला परश्णना जवाबनी अंदर सत्पुरुषो ना गुणोंनु वरणन करिने समझावेशे गैकालना दिवस्त नी अंदर जे अती महत्वनो संत नाज ने सत्पुरुष ना जिवन नी अंदर उड़ी ने आखे वडगे येवो जे गुण के सुख अने दूख मान अने अपमान अने हर्ष अने शोक एवा द्वन्द थी रहीत होई जे मापड़े त्यां क्यावाहिशे के अयोध्यानो अर्थ शुँ के यत्र न युद्ध इती अयोध्या जे अयोध्यानी अंदर ख्यारे पन युद्ध न थाए कारण के भगवान रामचंद्र जीनू प्रगडपणू हतू एटले लोकिक दरश्टिये युद्ध न बने M सतबुरुष्यनो आयक महत्वन गुण छे के सूख ने दुखनी अंदर जेने समता रहेती होई समता तो रहे पण ये ना करता पाण ये द्वन्द थी रहीत रे ये ना थी पार रे बले आपड़ा जेवा मनुष्य लोक ने विशे मनुष्य दे धार्ण करिने पधारा छे चता पाण जेम संतो वाद करे थे ने के मानस बधास छे पन जेने तलावमा पड़े ने तरता आवड़े ए पण एक मानस छे अने बिजो तड़ावमा पड़े उंड़े जैने एक वकद बार आवे पन तरता ना अवड तो ये पन मानस छे तरता आवडे छे इपोता ना बाहु बढ़ वड़े करिने ये तरतो तरतो कांठे आवी जशे पन कोई व्यक्ती डुबी गएलो होई एने तारवो होई तो ये तरता आवड तो होई एज तारी शके तो तरण कलानी अंदर तरण विद्यानी अंदर ए परंगत कैवाई अने राज्य सरकार एवाज तरवय आओने पोताना राज्य नी अंदर अप्रकार नी जवाबदारी एमने सौपता होई छे ए पोते तो तरे पण बिजाने पण तारी शके एम सत्पुरुष्य आलोकनी अंदर अपड़ा जिवाबनी ने आवे छे त्यारे अपड़ने जेम जेम जेजे प्रकार ना समय अंतरे सुखने दुखना अनुभव थता होई छे एवी रीते सत्पुरुष्य ना जिवाबनी अंदर देहीक सुखने देहीक दुख पण गणी वखाद आवतू होई छे पड़ ए ब्यथी पार वर्तता होई एज बिजाना जिवाबनी अंदर आवाद्वंद माथी मुक्ती अपआवी शके अपड़े गणावदा प्रसंगो सुखना जोया चे पण सुखनी अंदर पणे मने क्यारे अतिशे चकी नथी गया फूलाई नथी गया अने दुखनी अंदर क्यारे पोते दबाई नथी गया पण हवे आपड़े जोये चे के दूख एटले शूँ तो गुणातितानंदे स्वामी आपड़ने बधाने क्या छे क्या लोक नी अंदर आपड़ने सत्संग प्राप्त थयो छे एनी अंदर भगवाननी कुरपाथी आपड़े कोईपण व्रकारनु दूख न थी पन दूख देहेना दूख हावीनु उभारे छे अरे देहेना दूख हावे त्यारे संतो वाद करेशे ब्रह्माणे यमना जीवननी अंदर शरीर साजु मांदू थाए त्यारे व्यक्तिने जीवननी अंदर दुख नी अनुभूती थती होईचे अने एना कारणे करिने दुखी दरदी पोते खुबज रोक अकल करी मुपत होईचे जरे भगवानना आवा एकांतिक संत चे अमना जीवननी अंदर आपणे गणिवदी रिते जोयूँ छे देहीक दुखो आयवाँचे पण छताई अमने क्यारे पोताना जीवर नी अंदर ए दुख वडे करिने दुखी नथी थया एमा पोते धिरज गुमावी पण नथी अने स्थीर अने धीर रहा आचे आपड़े जानिये छे क्या लोक नी अंदर मानसने जारे आवो देहीक दुखावेने त्यारे किटलो दुखी थाई जाए अगुनी सोने 22 साल नी अंदर अमे जारे प्रमुक सम्भी महरादनी आगनाति उत्तर गुजरात मा विचर्ण करता था अने ते वकद ना समयनी अंदर कार्तक मैना ना कुनम पच्छी ना विचर्णनों अमारो कार्यकरम शरू थाए तले अमारो चार मैना सुधी सतत तेक धारू विचर्ण चाले नानू गाम होए तो एकाद दिवस रहवानू थाई मोटू शहर होए तो बे दिवस त्रण देवस रहवानू थाई अब इरते विचर्ण मारो शरू थे लूले क्रमानू सार अम्दा वाथ्थी निकली अने पची रकन पूर्णी अंदर जे अम्बालाल गुरु महराज पोते खुब सारो सत्संग गरावता सद्गुरु संत स्वामी पाण गरस्ता स्रमनी अंदर अम्बालाल गुरु महराज नो समागम करवा माटे पोते त्यागल रकनपूरमा आवता ने अम्बालाल गुरु महराजे सास्टीजी महराजनो योग करावी आयपो वने सास्टीजी महराजना योगनी अंदर आगा पची सद्गुरु संसामिये पोते दिख्चा लिधी ए गामनी अंदर में गया शियालानी रुतु अती ठंडी पुष्कळ पड़ती थी खबर नहीं शारीरी तकलीप आवी एटले मने ते वखते ताव पुष्कळ आयो अपड़े जानिये छे के कोई पन मानस इटलो बदो ससक्त होई पन जारे ताव आवे ने त्यारे मानस एकदम धिलो थुई जाई एना जिवन नी अंदर रहेली उर्जा गोती हातना आवे शक्ती विहन बनी गयो होई कोई बोलावे तो पराणे पराणे होकारो आपी शके शरीदी नी अंदर आवेला आवा रोगना कारणे करिने मानस दिलो पड़ी जाई डॉक्टोरों नी दवा लेवा छताय पन त्यां गळ ताव उतरों ने एटले पाछा आमे बिजेत दिवसे अंदावाद मंदिर आगा त्यां पन दवा चालू करि एटले बेचार दिवस्त आवी प्रकारनी तावनी चड़ती पड़ती आवी ने रही पन बापाने पत्तर लख्यों के सामी आ ताव सहन थतो नथी एटले अवेतमे मने धाम्मा लई जाओ आना करता तो सुखी थाई जेए अने त्यारे ब्रमुक सामी जी महराजनों एक पोश्काड आयू जर धर्मचरण स्वामी ये सरुवातमा आगल लखेलू अने पची पाचालना भागनी अंदर अड़्दू पत्तो है अमा स्वामी शिये पोत्य लख्यू के शरीर तो रोगनू घर चे आवे ने जाए देवा करबानी रैजाय माटेया हिम्मत राख्यवी एवी उतावल न करवी के आपड़े दम्मा जतू रहूँ छे बापानों पत्तर आयो पची थोड़ीक हिम्मत आवे ने पची तो सारू थेयू पची विच्रण पण करिऊ पण मुट्ता भागे आपड़ा बद्धान जिवरनी अंदर अनुभव आपड़े करिये छे के शरीर नी अंदर काईपन प्रकार नू आओ रोग आवे ने त्यारे रोगे करिने मानास भोताना जिवरनी अंदर शक्ती विहिन बनी जाए छे घणा लोको तो अभी पथारी वश पड़ेला होन त्यार गणी वकत गामडा मान लोको वाद करें कि ये डोहो पड़ेव पड़ेव बोलेग मने हरप करड़ाओ मार मरी जवू छे मने जेरी दवा आपिदो मार मरी जवू छे आ देहेनों दुख सहन नथी थतु तो मानस ने सुखनी अंदर आनंद आवे छे तो आपड़े समझे चे पण सापडा सास्तरो ने आपडा संतो ने आपडा सत्पुरुशो के चे क्या लोकनी अंदर संसार ना सुखनी अंदर आपड़ने जेकई आनंद आवेचे क्षणीक छे जम संतोक निवध बात करे के उनाला नी काल जाल गर्मीनी अंदर पांच जानानू परिवार एरंगीला राजकोटनी अंदर बार फरवा निकलु होई मकानी अंदर तो पुषकळ गर्मी थती होई लेक चालो थोड़ा पगे चालता जालता वकिंग पन थाई जायने आगळ जेए तिया आगळ त्या बे वस्तु विशेश राजकोटनी अंदर वकणाई उनाला निंदर शेरडीनो रस पाइनेपाल फ्लेवर वाळो अने बीजो बरफ ना गोला तो बदा अने सभावी गरिती हिच्छा था एटले गोला खावा मटे बैसे ने गोला एटले सामाईने नहीं मोटी एक प्लेट नी अंदर बरफ नाकेलो होई बरफ नी अंदर जुजिदी फ्लेवर नी अंदर एसेंस नाकेलो होई एमा काजु ने द्राक्ष ने बदाम ने पची उपर पनीर ने पची माखाण ने पची मलाई ने अब दीज वस्तु अंदर नाखी ने डीस बनावी नापेले पांच जणा नी पांच डीस 300 रुपियानो 400 रुपियानो एक गोलो अवे जम्मा माटे बेशे टेबलू पर घुर्शी पर आतो करता जाए जारे ठंडो सरस्मजानो गोलो मढ़म मुके जारे गर्मी आजू बाजू होई अने अंदर ठंडक थती जाए सामसा में वातो करता जाए आनंद क्यों आवे पर दुजारे डीस खाली थाए जाए ने पशी धिरे ने आपड़े पुछे के किटलू बिल थयू तो 400 रुपिया नो एक गोलो होई तो 25 विश बेहजार रुपिया थ्या अने पच्छी एने अत्यार सुधी जिटली ठंडक लिदीचे ने ए ठंडक माथी सिद्धी ज गर्मी आई जगो हो हो 2000 मा तो आपड़ू दादानू खावानू चाले तो जो आपड़े क्षणिक सुख नी अंदर आपड़े बदाए सुख मानियेचे देहिक सुख नी अंदर आपड़े सुख मानियेचे भगवान ने संतना जिवन नी अंदर आउ क्यारे आपड़ने जोवा मल्यू नथी अनुभवाय मल्यू नथी ये तो केवल ने केवल ये सत्पुरुष्चे ये भगवानना सुखे सुख्या रहता होई छे एटले आपड़े जोईए के शरिरी नी अंदर देहीक दुख हावे ने त्यारे दुख वड़े करिने आपड़े दुखी थाईजेए छे गणी वखत गणा बधाना जिवननी अंदर एवू करमानू बंधने वड़ करिने एक एवू दुख हावे के लाखमा एकाद केश येवो पन होई के सम्पुर्ण पणे एक वरस, बे वरस, त्रण वरस, चार वरस, पांच वरस, छो वरस, सात वरस, दस-दस वरस सुधी कोमामा होई एना थी शरीरिनी कोई पण क्रिया न थती होई, घर नी अंदर रेनार होई, बधाने क्रिया करवी प्णती होई, खावानो खोराकसार होई, एकले सभावी गरिते इक करमानू बंधने आवेलू जे देहीक दुख चे, दुख नी अंदर मानस दुखी थाई छे पण सत्पुरुष्णा जिवननी अंदर आवेलू जे आवू दुख, एमना जिवननी अंदर एमने दुख नथी लागतू पण जेम सद्गुरु मुक्तानंद स्वामी पते बोला के महराज, अमारा जिवननी अंदर मने अईया अगल कैंसर के तक्षई रोग थयो छे तो हूँ भगवाननों प्रसाद मने प्राप्त थयो छे, एम समझी नेज मारा जिवननी अंदर हूँ जीवन जिवू छू अंतर थी हूँ येवो विचार करूचू कि आक्षई रोग थयो छे, लेक्षई रोग रूपी मने संतनों समागम प्राप्त थयो छे कि जना वडे करिने मने गलू अने चिकणू खावानू मारा माटे बंदी छे, मारे परेजी पालवी पड़े छे तो ये समय नी अंदर जो ये संत हता एटले अमने अमना जिवन नी अंदर माहराज प्रगट मल्याता अन एटले जे मुक्तानंद स्वामिपोते बोला के माहराज आ शरीरी नी अंदर आ रहेलू दुख दुख न थी, पण येने सवलू समझे शे एम आपड़ा जिवन नी अंदर पण सत्पुरुषो ना प्रसंगो ने जो आपड़े रस्पान करिये ने अनी अंदर थी क्यारे कावू आ कस्मिक नानू मुटू दुख थाई आवे त्यारे भगवाननी इच्छाव पर चोड़ी देवु वने देहे तो दुख तो देहेने चे देहनी अंदर रहेलो आत्माने दुख न थी, ए सत्पुरुष पोते आत्म सत्ता रुपे वरते चे ए ब्रह्म साक्षाद ब्रह्म सरूप छे, अक्षर ब्रह्म छे एटले एने तो कोई पन प्रकारना देहीक दुख यमने दुख लागता न थी जेम गुणातित आनंद स्वामी ना जिवननी गाथामा आपड़ने संबलवा मुड़ै छे के सामीपोते उगाड़ा पगे विच्णन करता जेम हत्यारे गर्मी पड़ै छे, हत्यारे ठंडी पड़ै छे, हत्यारे वर्साद पड़ै छे ए वकते पणावो होशो वत तो वर्साद ठंडी गर्मी पड़ती जोआए पन सामी पतेश्चु क्या था का देहने खासडा जवू करी नाख्यू से इतले आमें हला जही ने तो रस्तानी अंदर कोई पन जग्याए बावलनी सुड़ो आवे ने तो जैम कोई व्यक्ते पगनी अंदर बूट पेरेला होई अने बूट नीचे बावलनी सुड़ो करड करड करती भांगती जाए अने अमें हंहरवा निकली जीए एम सामी केशे का अमें वग्यर बूटे अमारा पगना तलिया एवा थाई गया छे के आवी शुड़ो नीवच्चे थी अमें निकलीये तो पणी शुड़ो भांगती जाए पण अमने इस शुड़ो वागये छे एनू कोई दुख नथी थतु एनू कारण एटलूज छे के पोते स्वयम अक्षर ब्रह्म छे एटले देहीक दुख नी अंदर सामी पोते क्यारे पोताना जिवन नी अंदर दुख मायनूज नथी ब्रह्म सरुब योगी जी महराज पोते छला छला वर्षो नी अंदर आपड़े जोईये के काण के पुर्वे अमने बहुत अपस्यरा करी खुब जम्ने क्यावाईने के नंद परमांसो जी प्रमाणे महराज ना समयनि अंदर जिवन जिवताता एवी प्रकार नू जिवन योगी जी महराज पोते जिवी गयेला अने इटलेज तेवखत ना समयनि अंदर बापा जारे मुंबई थी मुंबईमा बधारेने मुंबई रोकान दरिमान यंदर वडताल संस्ताना अगर अगर अगरन अरी भक्त वल्तराल वडताल संस्ताना तरस्टी अरी प्रसाद वाई चोक्षी ये बहुज मुटा सॉलिशिटर दा एमने योगी जी महराज ब्रत्य अदभूत प्रेम तो भाव तो अने बापा रोकाया ए दर्मान यंदर अमने पुता ने कोई कि नानू मुटू काम हशे एटले सामी योगी जी महराज ना दर्शन करवा आवी शक्या नही पड़ अमने खबर पड़ी के बापा तो आजे निकली जाई छे जनादर मंदीर आएवा चारे बापा नी एक सहज प्रकूरती हती के ट्रेन नो टाइम आठवा जनो हए तो हाडा हातना जैना अपड़ बेसी जवानू अने प्लेटफों उपर पर पन मुंबै नी अंदर नेनारा हरी भक्तो नाना मोटा बाय बदा छेला छेला योगी जी महराजना नजीक थी दर्शन करवा माटे बदा आवी गया होई बापा पोते त्या आगल प्लेटफों उपर बाकड़ा पर बैठा होई अथवा तो विल्चेर उपर बैठा होई आजु बाजु अरी भक्तो बदा नीचे बैसी गया होई माईक नीविवस्ता होई तो ठीक चे नैतर बापा पोते दुन बोलावर आवे किर्थन बोलावरावे बापा पोते थोड़ी अमरूत वानी हावे तो ये वक्ते अरी प्रसाद बाई चोक्षी पोते त्या आगाल दादर मंदीरे गया तो के बापा तो निकली ने गया छे रेल्वे स्टेशने दादर पहुंची गया छे अले आपने जो अजु कदा जे गाडी नो आवी तो दर्शन धई जे शे निवा समय ने अंदर दादर रेल्वे स्टेशन ऊपर आवी सरस्भा भराईले बैठेली रेल्वे स्टेशन ऊपर तो कौन जाए के जेने जवानु वे जायने आवाना वे उत्री निकली जाए कलाहौल ने बदी प्रकार नो अवु चालतू जो अपने नी वच्चे ब्रह्म सरूब योगी जी महराज पोते अवी भगवान नी वातों करता था नेमा हरी प्रसाद बै चौक्षे पोते आया है योगी जी महराज ना दर्शन करता बापा तरत बोला बालो आओ चौक्षी साथ तमें आवे बात करो पहसारूचू तमें आवी गया एम करें योगी जी महराज पोते अमने आग्ना करी एटले अरी पसा चौक्षे पोते बोला गणु मारा अंतर गिंदर एवु खेंचान रहतू तो के योगीजी महराजना दर्शन करवा जाओ जाओ पण एवा नाना मोटा कामनी अंदर अटवाएलो हतो अला दर्शन करवा आवी शक्यो नथी पण आजे जाओ योगीजी महराज पते आइथी विदाय लेशे अतले गम्मेधेम करिन दर्शन करवा जे एवी इच्छा थी आयोशू दर्शन थया अंतर आनन थयो अने पच्छी यहमने पते वाद करी क्या आपड़े बद्धा जत्यारे आ युगनी अंदर रहेची भगवान स्वामी नाराण 8400 वर्ष पहला पुरुत्ति पर प्रगड थया इवा जडबरत समा इवा 500 परमंसोने साधू नि दिक्षा आपिने साधू बनावेला एव परमंसोना दर्षन आपड़े तो कोई एकेरा न थी पाण आ युगनी अंदर जो तमारे एव परमंसोना दर्षन करवा होए तो ब्रह्म सरुब युगीजी महराजना दर्षन करेलो जे पोते पोताना जिवरनी अंदर देहेनो अनादर करीने ज वर्तता रया चे एकाद दिवस्नी कोई वाद न थी के एक दाड़ो यामने एक ताइम खावानू छोड़ी दिदू अत्वा तो एक एक पुवास वधारे करी दिदू अतो जन्म सिद्ध पुरुष अक्षर धाम मा थे आवेला पुरुषता अने पाछा आपड़ी वच्चे रहिने एपोते केवी दिते रहा चे अबड़े जो ये छे के गुरु विग्णान्दा सामिनी जोडे रहता होई रसोय हमने बनावी होई ठाकरजिनो थाल थैज्यो होई गैकालनो उपवास होई अजी पारणू तो हवारमा थैउनो होई अने ए वकतना समयनी अंदर गुरु ये मने जोगी गुणातितानन सामिनी वातो बोलो अवे जम्मा बैसवानू होई अर एज वकतनी अंदर गुणातितानन सामिनी वातो बोलो वानू के अने पांच वात बोले दस वात बोले पंदर वात बोले काईक वड़ी कदाचे कादी भून पड़े करना पड़े बन गुरुने जो मनमा यहो विचारावी जाए जहाओ आज भी जो उपास कर नाखो योगी जी महराज पोते पोताना संपूर्ण बक्ती भाव पुरवा के यह मने ठाकोर जी ने गुरु माटे रसोय बनावी होई यह जम्मानी तैयारी करता होई ने त्या गुरु यहने आप्रमानी आग्ना करे तो उपवास करी नाखता यह तो बराबर छे पन गणी वखत तो क्यावाए चे के गुरु पोते त्या वला रसोय बनावा माटे लावेला लाकडा होई बदा फाडेला होई एटले यहनी नानी मूटी चीरो बदी बार देखाती होई जिवा लाकडा वडे करीने योकिशी महराज ने किटली वकद बर्डामा मार मालो छे विलन हात्मा वेलने माला छे देहने दुख हावे चे पन चताए देहनो अनादर करिने वेठा चे इस समझे से के मार तो देहने पड़े चे आपड़े तो आत्मा चीए आवा दुख थी काए गभराई ना जवाए योगेजी महराज ना जीवन चरीत्र नो भाग वाँचो ने पुझे नारन भगत के अता विवेक सागर सामीये योगेजी महराज ने पुझे के बापा तमे नानो पड़ो क सुकर वा तमन मारो तमी क्यो आई उन करवा तयार शुँ अने त्यारे वगरवां के मारे, त्यारे योगी जी महराज बोला के गुरू, गुरू अमने मारे ने मारेन राजी थाता, मारे तो गुरू ने राजीत करवाता ने, भले ने मारे, जो आदेईग दूख हावे चे एनी अंदर पन स्थीर ने धीर रहा चे जे अडवाला नो प्रसंग आपड़े बदा जानियें चे के बापू पोते सत्संगी नहीं पर बासाइब घर नी अंदर सत्संगी एटले अमने आगरह करें कैयों के तमी आज आपड़ा घर तरप थी संतोने रसोय नू सिधु आपड़ाओ एक त्रांसने तगारा नी अंदर सिधु भरी दिरेलू घी गरम अतु एटले नो मुकवानू भोली गिला बदू सिधु आयू रसोय बनी गई घी आयू नो तो योगी जी महराजे प्रश्ण नहीं ना करो के बई घी नती तो सुकरवानू तो ठाकोर जीना दिवा माटे जेके इक थड़ू घी आवेलू ते आमा गुरु माटे बेत्रन रोटली चोपड़ी दिधी अने थाल ठाकोर जीना करे ने गुरु जम्मा बेटा ने ते वक्ते जेमनी रसोय अती एमने पन बोला वेला ने ते वक्ते एमनी थाले नी अंदर रोटली कोरी गई अने कोरी गई एटले तरत जे अमने मनमा थेओ के रोटली कोरी केम अने त्यारे एवक्त आ समयनी अंदर एमने विचार पन एवो आयो के मालू आ सादूने रसोय देवा जेवी छे नहीं घीतो बदू अलवी क्या लागा छे आमाने रोटली कोरी आबी छे अने त्य वक्त एवा विचार माहाशे एवी के वातोची तो थाई है शेले योगीजी महराजे पोते सोटी वडे करी करीने विज्णान्दा स्वामी ए यमना गूरु ए योगीजी महराने सोटी वडे करीने माहरा बढ़ानी अंदर होडो उठी गिली बापुने तो बोखबर अती थोड़ी गणी बढ़ घरे गया और गरे जया देवा तरत जे अमना बासाइबे गितू के आ घीले वानु आपड़े भुली गया अने त्यारे हमने मनमा यम्त्य करे दे मारा कारणे करे ने अमना गूरु ये जोगी महराज ने आवो मार मारो एटला लाहू जहे ने माफी मागू अने त्यारे त्यारे त्ये वक्ते बापू पोते तिया आएवा तर्य योगी जी महराज पोते बपोरु ना समे गुरु पोड़ी गेला अडवाल गाम ते वक्ते लाहिट पंखा नहीं अने खुलू शरीर करे ने बैठा ताने पगवा नुका एक मानसी पुजा आगे माणा करता आशे उपवास्तो अतो उगाडा शरीरे जहरे आमना बढ़ा नी अंदरावी होडो उठीली जोई लोईना चकामा जोया पगमा पड़ी याक सामीमने माप करो खरेकर उँ घील आवुज भुली गेलो तोन गीतो गर्मा रहे गेलू अने मारा कारणे करीने आपने मार खावो पड़ो त्यारे योगी जी महाराज एतलू प्रेम थी बोला कि बापु बोलू सो ने गुरू पोड़ी ग्या शे अने मने काई न थी वेम करीन गातर्यू जी प्रमाने मार पड़तो तो ये वो मार पड़े छता पण। देहिक दुख नी अंदर क्यारे ये पोते पोताना जीवन नी अंदर येमने कोई दिवस प्रकाशित करू नथी। पुझे महन स्वामी पोते एमना अनुभवनी वाद करता गणी वकत वाद करे छे के जारे पोते विनुभगत तरिखे योगे जी महराजनी साथे विच्रण करता दाने ते वकतना समयनी अंदर बापानाम चरणा और विंदलेपग दबावता अजले पिंडी नी अंदर एक गुरु काई न थिके बहु आगरा करे ने पूछू ने त्यारयोगी महराद बुला कि एक वकत अमारा गुरु ये बहु राजी थे गया अरे रसोडानी अंदर तपेली पकडवानी जे साणशी वेने साणशी लई चीटियो भरी अरे साणशी ना बेत्रण वळ दीधाने मां थी मांस नुल वचो बार काडी ना खेलो छता बण कैसे के गुरु राजी थिया ने इटले अमें के बोला नहीं महंसामी महराज ने खरेखर अंतर नी अंदर लागी आयू कि आ योगीजी महराजे किट किटलू एमने पोताना जीवन नी अंदर देहीक आवा बार्थी आवी गयेला दुख ने एमने सहन करा छे बापाये पोदे कागल लख्यो महंसामी महराजी पोदे कागल लख्यो संतने अब्धु आखो इत्यास लख्यो ने पची बापाने लख्यू बापा किट आमा अशिरवार लख्या आपो स्वामी थोड़ों माच्यों ने के अमस्टू लख्यों वाच्यों एले तरत खबर पड़ीगी स्वामी के आपड़ा वात भार पाडवा नित नहीं कागल फाड़ी नाखो योगी जी महाराजे ते वक्ते अमने नियम आप्यों क्या कोई ने वाद करता नहीं पण पची तो बापा धम्मा गया पची घणा बदा वर्शों पची ए महंत सामी महाराजे आप रकारे आपड़ा परसंग नी वाद गरे त्यारे आपड़ाने खबर पड़े के महाराजना समयनी अंदर जे परमंसों पोते रहताता एज ब्रकारनों जिवन जिवावाणा अपड़ा गुणातित गुरु वरियो छे के जे अमने शरेरी नी अंदर आवा घणी बदी प्रकारना दुखो आयवाजे पन दुखो ने अमने क्यारे दुख मानूज नथी इटले आपड़ा करता क्या जुदा पड़े योगी जी महाराज चले चली अवस्ता निंदर तो आपड़े बदा जानिये ये प्रमाने के बापा ने तो घणी बदी प्रकारना रोग अता रातरे घणी वकद उंगना आवे पची क्यावाईचे के प्रुष्टेजनी तकली भशे ये टले लगू करवा जवानू थाए तिये वक्ते बो लामो समय सुदी बैसी रहू पड़े अवी बदी प्रकारा नाना मुटा तेने सत्तर रोग लईने योगीजी महराज फरताता पण एमना मुखार विंद उपरत में जुओ तो शारिरीक दूख जे केवाई रोग ए रोग नी कोई असर नहीं अपड़ने तो रद्धोज कल्लाग ताव आयो हैं तो है ते आपड़े तो मुदूराम नानुयो उथे जाए ने पड़ी जाए ने जाने 500 ग्राम दिवेल पीजिया होए न आपड़ने जाडा थे जिया ह रात्रे जोओ, सवारे जोओ, बपोरे जोओ, ए अलमस्त आनंद नी अंदर अज पोते होई एवा दुख नी अंदर पण पोते कायम सुखम रहता इसलिए आपड़े याद राखवानू के आपड़े आवासत पुरुष ना देहिक दुखना प्रसंगों ने आपड़े रस्पान करिये तो क्यारेक आपड़ने आपड़ा कर्मानों बंधन वड़े करिने, यतवा तो जेते आपड़े खाखा करता होई तो येना कारणे करि मत अने बाल रे कि आवा मुटा पुरुष्ट नी जेटलू दुख तो आपणने नथी पड़ूने अने आईवू छे तो ये भगवानने इच्छा ती आईवू छे तो पण केचे कि आपणे आवा सुखने दुखना द्वंद रहित बनी जैए अनी विशेश वातो आपणे आ बगवाननी